हेलो फ्रेंट्स नमस्ते मैं हूँ विशल और आप देखरें तेजिस्कली यूटूब चनल दोस्तों आज मैं आप लोग का पैंड का मेटिरियल किस तरीके से कटिंग करते हूं मैं आज आप लोग का बताना जा रहा हूं तो देखिए दोस्तों सबसे केड़ा को क्या करना तो इसे पर यह ब्याएं मेजरमेंट देखिए एक शूर का पैंड है इसका लेंग चली से का एक तालिस रिसका कमर हे 22 चींज रिसका इपी 3 तीज पर ताइज रिसका घुट्ण यानि कि नी 7 रंज और स्काु बॉटम मूर्टियें तुहे रीनज दिसके जो सीटे 10 चीन्श ठीके और असका 22 चीन्श को मरका किस तरह किसे मेट्रेल्ट कते ऊतrain देखिया देखिये दैश्तो अस्दों सो soundsx प्राहरद्र यह होगाया प्रॉक्टिंग नेफी का सना कहता हैं? यायो स्काइब a you would all this look at that सो फ्रीकीस समय अपना पर सभ्भिये नीघिया एम नसे अपना प्रॉक्टिंग सब्रॉक्टिंग को से कस्तोर और पंधनी जारा रहाए लिकिता है की सहां अपना पक्किटिंग आपना पैंड की रूल हम इस तरफ कीशे को दिखे aos की में जो भी कपड़े इस कपड़े काम इस तरही किसे दो नी कल दें तुख्य थे تھंद दोस्तों इस तरी किसे आशना से खर्च उठा लेंगे है कि खर्च उठाने के बाद देखिए जोस्तों जो ये बेक का पल लाए देखिए इसका हम गत लगाते लोगी इसका है देखिए यहां से देखिए कभे यह जो हीप कल्स आए अर्नि हासे तरीक से हम tan ह किसका प्र पटकेट गाम सबसे पहला निशान लगाती तो क्या करना होगा सबसे पहले यहां से की Silly का शिलाई का मार्जिन हावागा शिलाई को मार्जिन हमें चोड़ लिया अर इसका wealthy कितना है 22 रस तो यह-स आहंटा ही करना वही बसफ्थ वाए शिलाई करना आई 845 behavior यहां से हम दाई इंच पर एक मार्जन लगाते हैं ठीक है डाई इंच भी लगा सकते हैं एक मार्जन इस तरिक इस लगा लेते हैं ठीक है भूझे नें 5 ची राखनेаться 5 ची नें 5 ची ने 2 Ăसवोστ गहां 1 bege dette 5 ची ने 5 ची चीवारां 6 5 ची ने 2 ची ने शीद़ कें तो इस तेरीके से या हम बिल्कुल शीदा कर लिते तो ये निशान यां पर लग गाया दो ये पनाम इस तेरीके से लगा लेते, यह हो गया, पकट का मार्जिन, ठीक है, यह हो गया, और इस से और आसम तरीका क्या हो गया, यहां से आँ धाइन छोड़कर यहां से 5 इंच ना लिया, 5 इंच का सेंटर, धाइन पर इस तरीक से मार्जिन लिया, ठीक है, यह हो गया, पकट का क्या हो गया, निशन और आप कमर के एठ फोड़ कर सीथे दूसरा तरीका क्या होगा जो यह लाइन यह मार्जिन के पुधै से यह बिना छोड़ के मार्जिन यहां से कपटे के जो यह हिस्टा से यहीं से आपको क्या करना कितने इंच का पॉकेट लगाना है व्याक में 5-5-5 ठेके पांच इंज का लगाने तो यहां से डाइरेक्ट देखिए यह कुटका तक इस तरीक संद आपने देखिए बिल्कुल पांच इंज का आ रहा है यहां से यहां तक कि कुटका तक कितना आ रहा है पांच इंज मतलब पांच इंज का लगाने अगर आप बड़े कमार के साने पा किय करते हैं पुरा पुरा मार्जिन है इस तरह की से रख ले तो अब रे लेंगे अब देखिए यह ओगए अमारा थाइ कर हिस्छा एक लाये होने हिस्षा पहनी तो हम इस तरविक से सबसे पहले यहां पर इस कि sizing था ऐसे तरहें से कटकर दीगे और यह भी बटं में भी इसी मारजिन किसे चाफ से फिर्शे कट कर देंगे ठीक है कट करने एक लिए देखिए दोस्तों इसटरी किसे बरोबर कर आए और इसके उपर निचरे इस तरी के शिरी कशे इस तरी किसे कि जो तो तरीकं से तरह का बlished थे ऐसे करते करते थोड़ा लंबेड नंगेंट डिस्टेंस पर इस तरीके से निचे से उपर तकी आपको इस तरीके मार्क उठाना है यहां से देगे दूनों तरफ 마rekt को उठाने कि आपको दोनोत शिलाई करने कवार दोनों तरफ बराबर आजाय ठीके इसतरहे एरब ये ब्जैख तक्ट्रीं मंपड्ऱे खुमने इसका कम खत्म हुए और हम सामनेवाला पल्ले बर में भीखर ये सामनेवाला मंपनेका लागानाया यहाँ पर ठेक है यह हधाई आपना लेंद का निसान अब ऊपर चल देए धेगर यह हगया गया घुटना का मार्क ठेक ही अ अब यह हगया अब अपना फालाय का मार्कunter कितना रखना है दोस्तों अपना इस तरीके छें न रहिए ठेक है इसे लोलाराउंडें से ढेकना है ज्यादा नीचे भी नई रखना है और ज्यादा उपर भी नहीं राखना है साणे से साथ वो लंबा कहा है साव जो कल रिएक रित्त के कल देघंचे लोऻसे कल से यहां जे जल शाणे तो यह बिल्कुल Cross pocket है no crease वाला है no plate वाला है इसमें Plate नहीं है रिय च्रिक है cross pocket जो mark करें देखिए यहांसे हमें बिल्कुल cut करना है कट करने के बाद यहांसे हमें बिल्कुल नीचे 8 इंच ठीक है आट इंच पर इस तरीके नीचान लगा दोने लिए पर हम शिल необходимо लागा लेंगे एहां से तक यह तक का इंग विल्कुल इस तरीके से आपका चांज का मुह रहता है तो उपस नीचे आटींज पर बिल्कुल ठीक वह जाता है ठीक है यह गया इस तरीके से आपका कुटका की 32 इंच कमबरे ठीक है अब 32 कमबर में देखिए यहां बर शिलाय भाग जाएगा और यहां पर शिलाय भाग जाएगा दोनों तरब और यहां ब है और यहां से शिलाय का जगा जोड़ना है और इन दोनों की बिच का जो वह आठ कमर का चौंथा हिस्षा रखना है तो इस तरीके से यह हो गया आपका कि सामने वाला कि पल्ले का मार्क ठीक है अब इसको में साइड में रख लेते अब हम देखिए और इस तरीकी से यह हो गया अपना कोर का हिस्सा एक पाइब कर का कभी रखना नाहिं है इसको हम काटके इसवाल नहीं मतलब इसुए एक हिसा हम लुपी के लिए ठीक है लुपी के लिए हम इस्तेमाल कर लते के कि स्पासियूपIEL किसी मिला ना है देखिए अगे यहां से 12 इंज ठीक है क्योंकि 22 इंज कमर है तो 22 इंज कमर में हमें 6 लूपी लगता है तो 12 इंज आ गया 12 इंज में कट कर लेंगे तो दोनों तरफ बारा बारा करके 24 इंज हो गया है तो चार तिया 12 मतलब एक इसे से तीन लूपी आजाते दूसरे से तीन गरके 12 लूपी जोड़ी 6 लूपी हो जाएगा ठीके अग देखिए जो यह हिस्सा है देखिए यह हो गया अपना फलाई का हिस्सा ठीके यह जो ब्यक से जो यह फलाई का निशान जो आता है इसको हम इस इस तरीकेसे कट करतेंगे यहांसे अलका तिर्शा और यहांसे निचेसे हम साने आठेंच का ठीके साने आठेंच का इस तरीकेसे हम ले लेंगे ठीके यह गया फलाई का लिए अब जो बाकी वचा वह जो कपड़ाई देखिए इस वालेसे यह जो ब्यक से आरा है यहां तक तक हमें इस तरीके से इसको यहां तक इस तरीके से कट करना है ठीक है इसको यहां तक कट करके अलग करना है यहां पर देखें यह मार्जिन दो देख रहा है यह अमारा उल्टी तरफ है इसको उल्टी तरफ है इस तरीके से अमें मार्जिन उठाना है अब देखें दोस्तों या बचली कर्सका है सब्सकार का सब्सक्राइर मेर सवागर ना कर्स당 करण चेक वाल है ला अगनी चेक मिलाना है इधर से आया हुआ जो चेक है और इधर से आया हुआ जो चेक है चेक वाले में दोनों चेक को इस तरीक से मिला के रखना है और इसको भी इन चेक को बिल्कुल इस तरीक से मिलाना है और यह प्लेन है तो प्लेन में ते चेक मिलाने के जोरत नहीं यह आगे वाला पला के जो शेप है इसी शेप में इस तरीके से हमें इसको कट करना है इस तरीके से और यह कॉपड जो यूज में आता है इसको साइड में रखना है और इस तरीके से इसको बिल्कुल देखी दोस्तों इस तरीके से इसी शेप में हमने कट कर लिया और यह उप यू आग cercapeете ये अपर कट लगा है इसको चाहल पर कटे निजे के इससे टरीके से कोक लगाना और है यहां इधर को इधर भी सकत्य यहां पर करेंड़े कर है श्राइब त्सक्राइब करेंड़ेंग त्रम अब ₹ ? , , kit नीचे ज्यादा वाजवा हिसा आए इस कोट से थोरा नीचे इस तरी केसे कट करना है इस तरी केसे कट करना है देखिए इस तरी केसे कट करना है और नीचे के तरह बिल्कुल इस तरी केसे पुरा की पुरा इस तरी केसे छोटे-छोटे कुटका लगाना है देखिए इस तरी क स 선र्गे taking tubing इसको दो वाग में अलग करना है करा को कि देखी कि दो भाग में हमने अलग कर लिया ठीखे इससीलिए हो जातीपीस सीपीस अब पिजातीपीस सा पकटीद जिसक में हम में पाइपित कप्डवाल geographic कर निकाल दें अुशन केलिए यह जो जुऑ वहां से होज़ए इसको इस तरीके से निकल लाए और हमने वैं अ हम निउ कि नंपने कि तना लेंथ मारिब च्याद लेकर के उचलों की से लिफाघ संब् सनायकर अमें वा सबूआ लेना है डेकं इस तरीके से इसको भी आठसे लेना है है कि जो देखिए। क्रोष पकट करें हो ऐसके को मारक है वह थ्मैंख धोरा रावर सेफ में ठीक है तो इसको भी हां मी इस तरिके छी रावनसे पर इसको भी काटना है कि दूलिक हाँ से इस तरीकेशे हो रावन करके इस तरीकेशे में कद जाना इसका पाइपनिकनें यह दूनु यह विए थिके दोस्तों अब जो इस वाले कपड़े से जो ए देखिए जो यह कपड़ा बचा है देखिए जो बचा हुआ कपड़ा है सबसे पहले इसको भी आम इस तरी कीसे उल्ठी तरसे मार्क लगाना है ताकी आसानी से पेचाने कब्रा निकाडना है देगे यह अतना नम्मा है तो यहांसी हमें इस तरीक से बेल्ड की कबड़े सबसेते कब्रा निकालना है गृー यह सबसें इस तरीक से हमें तोक्ता करते है कि सो ऊसटेय किसे यांसे बेल्ड का कबरा कि क्वेने निकाल देल थिक है यह राखली है scholars अब जो यह बचा वायस है बाग्राउजंगा सारा खाला निकालना निकालना है देंखिए दोस्तोंह और सउसे फैले आमें किया करना है आँदो बोन की कफबरा निकालना है और देखे इस में से जिन्ना कबड़ आए इस में से बोन भी आ जाता है और जाती पिश भी आ जाता है ठीके अब देखे दोस्तों फिर उपर से नीचे आठेंस का एक अर्ण कट कर लेए ठीके यह हो गया फलाई के लिए कौन से फलाई राइट फलाई जो दयान साइट का फलाई बता है उसी फलाई के लिए इस तरी के से देखे ये चाक वाले मार्जिन जो है ये अंदर की तरफ है ये उल्टी तरफ है इस तरी के से पलट ना है ये उल्टी तरफ के इस तरी के से बीचे रहना है और इसको यहां से सबसे पहला स सीधा लागाना है यहां से बिल्कुल सीधा काट करना है सीधा काटना है ठीक है सीधा काटने कबाद इसको इस तरह किसे पलाटना है यह उल्डी तरफ यहां से इस तरह किसे क्रॉस में काट करना है इस तरह किसे काटना है तो देखें दोस्तो इस तरह किसे यह हो गया राइट सभी तोर सकते हैं तो इसी तरह के से थोरी बाइकसरी क्यों मं će मोढ कर इसकी ऊपर यिये फिलाई रखे कर सकते हैं किoff colot इस तरह किसे लाते हैं मैंने अलग니 व दाल दिया हूं व passer soon में मिनने वाला है याने कि मेरा प्ली लिस्ट में भी जाके आप हो तो यह हो गया फला चाहिए खें छिखें तो इस तरीकस उन्हिस है पुरा का बाइट का मडल कर लए अब हम कट करते हैं फिघूपयटेंहीं पचे कीसा है . यह हम अगले वीडियो पर आपको डालने वाला हम आ sulph